हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ मच्छर भगाने का दो नए आसान तरीके शेयर कर रही हूँ दोस्तों। देखिए दोस्तों, गर्मी आ गई है और इतने सारे मच्छर हो जाते हैं, तो उनको भगाने का बहुत ही आसान तरीका शेयर कर रही हूँ। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया दोस्तों पाँच से छः लौंग लिए। लौंग को मैंने यहाँ पर ओखली में कूट लिया है। दोस्तों लौंग होता है, उसकी स्मेल बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती है, उससे मच्छर है वो भाग जाते हैं। तो मैंने यहाँ पर पाँच से छः लौंग लिए हैं और यहाँ पर लेना है आप कपूर। तो कपूर भी दोस्तों बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल करता है, मच्छर मक्खियों को भगाने में बहुत कारगर साबित होता है ये कपूर। तो कपूर को मैं यहाँ पर किसी भी एक डिस्पोज़ल में इसे कूट लूँगी, क्योंकि इसकी स्मेल बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, वो जाती नहीं जल्दी से। तो मैंने यहाँ पर लिया है डिस्पोज़ल और मैं यहाँ पर कपूर को मैं बारीक कूट लूँगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर कपूर को भी बारीक कूट लिया है। अब कपूर को हम मिक्स कर देंगे इस लौंग वाले पाउडर में जो हमने तैयार किया है वो। तो देखिए इसको मिला देंगे हम ऐसे और इसे हम मिक्स कर लेंगे। दोस्तों ये दोनों ही होते हैं जो ज़बरदस्त फ्लेवर वाले होते हैं, इससे मच्छर मक्खियाँ भाग जाते हैं। अब लेना है दोस्तों आपको सरसों का तेल या फिर आप नीम का तेल ले लें। देखिए नीम का तेल दोस्तों हर घर में अवेलेबल नहीं होता है, पर सरसों का तेल हर घर में होता है। तो यहाँ पर आप ले लें दो से तीन बड़े चम्मच ले लें सरसों का तेल। तो मैंने यहाँ पर डाल रही हूँ सरसों का तेल इस मिक्स में, ये देखिए। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आपके घर में ही होती है, आपको बाज़ार से कुछ भी नहीं लेकर आना है, इतना आसान नुस्खा है इसको करने का। तो ये देखिए इसको मैंने मिक्स कर लिया और ये हमारा बहुत ही फ्लेवरफुल एक तैयार हो गया है मच्छर भगाने का। अब दोस्तों दिया ले ले, घर में जो भी दिया हो उसको आप रोज़ जलाए घर में। तो यहाँ पर दिए में डाल देंगे हम ये मिश्रण जो तैयार किया है। तो बस आपको रोज़ इसे जलाना है दोस्तों और पाँच मिनट में सारे घर के मच्छर मक्खियाँ भाग जाएंगे। अब मैंने यहाँ पर लिए दोस्तों दो बाती लिए, इसको हम मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे और जैसे हम लगाते हैं दिया वैसा बना लेंगे। तो देखिए मैं इसको यहाँ पर इस तेल में डुबो रही हूँ मैं, जो मैंने तैयार किया है वो। और दोस्तों इससे आप मच्छर मक्खियाँ भाग जाएंगे। इसको आप रोज़ जलाना है आपको और किचन में लगाएं, कमरे में लगाएं, हॉल में लगाएं, पूरे घर में लगाएं इसको दोस्तों, और आपके घर के सारे मच्छर भाग जाएंगे। तो ये देखिए हमारा दिया बनकर तैयार हो गया है। अब इसको हम जला लेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों तैयार हो गया हमारा, बस इसको हम जला लेंगे। और ये देखिएगा दोस्तों पाँच मिनट में घर के सारे मच्छर मक्खियाँ सारे के सारे भाग जाएंगे दोस्तों। घर का वातावरण वो शुद्ध हो जाएगा। और देखिए इसको मैंने जला दिया है। बस इसको जिस भी रूम में रखना आपको उस रूम में रख दे और उस कमरे के सारे मच्छर मक्खियाँ सारे के सारे भाग जाएंगे दोस्तों। और इसकी खुशबू ना बहुत अच्छी आती है।
इसे आप जलाइएगा और घर के सारे मच्छर मक्खियाँ सिर्फ छू मंतर हो जाएंगे। और खुशबू तो इसकी इतनी अच्छी आती है ना। और दोस्तों कपूर लगाया हमने, इसमें लौंग लिया है, सरसों का तेल डाला है। तीनों ही चीज़ें बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है और ये तीनों ही चीज़ें दोस्तों मच्छर को बिल्कुल भी पसंद नहीं होती है। वो इसकी खुशबू से ही ना भाग जाते हैं। तो बस इसको जला दें जिस रूम में आपको लगाना है, इस कमरे में रख दें इस दिए को। और रोज़ आपको ये काम करना है दोस्तों, आपको डेली आपको ये दिया लगाना है, ऐसा आपके रूम में रख दें और मच्छर सारे भाग जाएंगे। तो दोस्तों या फिर आप दिया लगा लें, या फिर मैं आपके साथ एक और आसान नुस्खा शेयर कर रही हूँ। दोस्तों तेज़ पत्ता भी हर घर में होता है और तेज़ पत्ता की स्मेल बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, जो हम बिरयानी में, पुलाव में यूज़ करते हैं, वो आपको लेना है, तेज़ पत्ता लेना है। और दोस्तों मैंने यहाँ पर अभी लिया है कपूर लिया है। कपूर की फ्रेगरेंस भी दोस्तों बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, बहुत ही पावरफुल होती है। तो मैंने यहाँ पर छः से सात कपूर ले ले। कपूर की अब गोली आती है वो ले ले, या फिर बट्टी आती है दोस्तों वो भी ले सकते हैं आप। बस एक बात का ध्यान रखना है आपको कि बहुत ज़्यादा कपूर और बहुत ज़्यादा पुराना आपको तेज़ पत्ता का इस्तेमाल नहीं करना है। और कपूर को मैंने यहाँ पर किसी भी डिस्पोजल में मैंने कूट लिया है और इसको डाल दिया एक कटोरी में। और इसमें डाल देंगे हम सरसों का तेल। इसको हम मिक्स कर लेंगे। देखिए अच्छे से सरसों का तेल और कपूर मिक्स हो गया है। अब आप क्या कीजिए, कोई भी पुराना बर्तन ले ले, लोहे का ले ले, ताम का ले ले, या फिर पुराना बड़ा दिया ले ले, और उस दिए में डाल देंगे दोस्तों हम ये तेज़ पत्ता। तेज़ पत्ता पाँच से छः आप तेज़ पत्ता को ऐसे हाथों से तोड़ कर डाल दें। ये देखिए मैंने डाल दिया है, इसे तोड़ कर डाल दिया तेज़ पत्ता। तेज़ पत्ता के दोस्तों फ्रेगरेंस होती है वो बहुत तेज़ होती है और ये फ्रेगरेंस ना दोस्तों मच्छर को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है, वो इससे भाग जाते हैं। अब जो तेल था, तेल और कपूर को मैंने इसके ऊपर डाल दिया है और इसको हम जला देंगे दोस्तों। तो ये देखिएगा दोस्तों, इससे जो ना घर का वातावरण तो शुद्ध होता ही है, मच्छर मक्खियाँ सब भाग जाते हैं दोस्तों। ये देखिए बहुत ही अच्छी खुशबू आती है इससे। और ये देखिए अच्छे से जल रहा है दोस्तों ये। और पाँच मिनट में घर के सारे मच्छर मक्खियाँ सारे के सारे भाग जाएंगे, घर का वातावरण बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और ये देखिए जलने के बाद इसमें धुआं निकलेगा और इसकी धुएं से मच्छर है जो मक्खियाँ हैं भाग जाएंगे दोस्तों। और आज का आपको नुस्खा पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। कौन सा नुस्खा आपको सबसे अच्छा लगा प्लीज़ बताइए, कमेंट में बताइएगा मुझे। और ये देखिए इसके धुएं से सारे मच्छर मक्खियाँ भाग जाएंगे। आपको जिस भी रूम में आपको लगाना है उसमें रख दें आप और मच्छर मक्खियाँ भाग जाएंगे। आपको रोज़ रोज़ करना है दोस्तों ये काम। और ये दो तरीके कैसे लगे आपको बताइएगा। लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।